और अब बात करेंगे अपराध जगत की। NALANDA में एक बार फिर से शहरी क्षेत्र में चोरों का आतंक बढ़ गया है। जिले में बहत्तर घंटे के अंदर चोरों ने कई घटनाओं को अंजाम दिया है। ताजा मामला दीपनगर थाना क्षेत्र के देवी सराय चर्च के पास की बताई जा रही है। बीती रात चोरों ने एक गोदाम का ताला तोड़कर बारह लाख के सामानों की चोरी कर ली। पीड़ित दुकानदार ने बताया कि चोर नौ लाख के खाने पीने के सामानों के साथ ही खड़ी टेम्पो को भी अपने साथ ले गए। पुलिस मामले की फिलहाल जांच कर रही है।
लगन का समय आ रहा था तो हम लोग सोचे थे कि पहले से स्टॉक रखेंगे सामान, तभी तो कस्टमर हमारे पास से ले जाएगी। तो तेल रिफाइन हम लोग गिराए थे और प्लस दाल था और मिक्सचर था, बिस्कुट था और उसको ला के रखे हैं। तो सुबह में आए गोदाम तो देखते मेरा ताला टूटा हुआ है।
मोकामा में एस I T ने अंतर जिला गिरोह के पांच कुख्यात लुटेरों को गिरफ्तार कर लिया। सभी लूट की बड़ी घटना को अंजाम देने के लिए जुटे थे। लुटेरों के पास से दो देसी कट्टा, पांच कारतूस, लूट की बाइक और गांजा बरामद हुआ है। पुलिस को लूट की कई घटनाओं में इनकी तलाश थी। आपको बता दें कि बाढ़ ए एस पी अमरीश राहुल ने टीम में शामिल सभी पुलिसकर्मियों को पुरस्कृत करने की अनुशंसा की है।
सत्ताईस तारीख को होली से दो दिन पहले मोकामा बाईपास, जो कि आप लोग जानते हैं कि तीन जिले का बॉर्डर है, लखीसराय है, बेगूसराय है और PATNA है, वहाँ पर एक यामाहा एफजेड गाड़ी को छीन लिया गया था कुछ अज्ञात अपराध कर्मियों के द्वारा पिस्तौल के बल पर। साथ ही साथ एप्पल भी एप्पल आईफोन भी छीन लिया गया था और कुछ पैसे भी छीन लिए गए थे। इस कांड का सफल उद्भेदन हो गया है। सभी पांचों गिरफ्तार।
सहरसा में जमीनी विवाद में हुई गोलीबारी की घटना में एक व्यक्ति को पेट में गोली लग गई, जिसके बाद उसे गंभीर हालत में शहर के निजी नर्सिंग होम में भर्ती कराया गया। घटना बैजनाथपुर ओ पी अंतर्गत इटहरा गांव की बताई जा रही है। दरअसल दो गुटों में काफी दिनों से जमीन विवाद को लेकर तनातनी चल रही थी। गुरुवार को विवाद ने हिंसक रूप ले लिया, जिसमें दूसरे पक्ष ने गोलियां चलानी शुरू कर दी। इस दौरान एक गोली भूपेंद्र शाह को लग गई। घटना की प्राथमिकी दर्ज करा दी गई है। फिलहाल पुलिस मामले की पूछताछ कर रही है।